इयं तु द्वादशी देव प्रबोधाय विनिर्मिता त्वयो सर्वलोकानां हितार्थ शेषशायिना। इदं व्रतं मया देव कृतं प्रीत्ये तव प्रभो, न्यूनं संपूर्णतां यातु त्वत्प्रसादार्ज नारदन। ज्योतिषाचार्य ने बताया है कि देवउठनी एकादशी पर भगवान विष्णु को धूप, दीप, पुष्प, फल, अर्घ्य और चंदन आदि समर्पित करें। आज है तेईस नवंबर 2023 और आज मनाते हैं देवस्थान एकादशी या देव उठनी एकादशी। इस व्रत को करने से हजारों करोड़ों जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। इस दिन दान करने मात्र से ही आपके सौ जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं और इस दिन भगवान विष्णु को तुलसी दल समर्पित करने से भगवान विष्णु बहुत ही खुश होते हैं और हमारी सारी मनोकामनाएं भगवान विष्णु पूरी करते हैं। तो आइए जानते हैं देवउठनी एकादशी व्रत का महात्म्य और शुभ संयोग। देवउठनी एकादशी इस साल तेईस नवंबर यानी आज है। इस दिन भगवान विष्णु पांच महीने की निद्रा के बाद जाग जाएंगे। इसके बाद से सभी मांगलिक कार्य शुरू हो जाएंगे। इस दिन लोग घरों में भगवान सत्यनारायण की कथा और तुलसी शालिग्राम के विवाह का आयोजन भी करते हैं। ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अनीश व्यास ने बताया है कि देवउठनी एकादशी इस साल तेईस नवंबर यानी आज मनाई जा रही है। माना जाता है कि देवउठनी एकादशी को भगवान श्री हरि पांच महीने की गहरी निद्रा से उठते हैं। भगवान के सोकर उठने की खुशी में देवोत्थान एकादशी मनाई जाती है। इसी दिन से सृष्टि को भगवान विष्णु संभालते हैं। इसी दिन तुलसी से उनका विवाह हुआ था। इसी दिन महिलाएं व्रत रखती हैं। परंपरा अनुसार देवउठनी एकादशी में तुलसी जी विवाह किया जाता है। इस दिन उनका श्रृंगार कर उन्हें चुनरी उड़ाई जाती है और परिक्रमा की जाती है। शाम के समय रोली से आंगन में चौक पूर कर भगवान विष्णु के चरणों को कलात्मक रूप से अंकित करेंगे। रात्रि को विधिवत पूजन के बाद प्रातःकाल भगवान को शंख, घंटा आदि बजाकर जगाया जाता है और पूजा करके कथा सुनाई जाती है। तो आज आपको बता दें देवोत्थान एकादशी मनाई जाती है और इस दिन कहते हैं कि अगर आप दान करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, भगवान विष्णु को तुलसी दल समर्पित करते हैं, आज आप व्रत रहते हैं, रात में जागरण करते हैं तो आपके सौ जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। भगवान विष्णु की कृपा आप पर हमेशा बरसती है। ज्योतिषाचार्य ने बताया है कि वैदिक पंचांग के मुताबिक कार्तिक महीने के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि 22 नवंबर को रात ग्यारह बजकर तीन मिनट पर शुरू होगी और इसका समापन 23 नवंबर यानी आज नौ बजकर एक मिनट पर हो रहा है। उदया तिथि के अनुसार देवउठनी एकादशी व्रत तेईस नवंबर यानी आज रखा जा रहा है। कार्तिक शुक्ल एकादशी तिथि का प्रारंभ 22 नवंबर 2023 रात ग्यारह बजकर तीन मिनट से शुरू हो चुका है और कार्तिक शुक्ल एकादशी तिथि का समागम तेईस नवंबर 2023 रात नौ बजकर एक मिनट पर समाप्त हो रहा है। अब बात करते हैं कि एकादशी वाले दिन आपको क्या करना चाहिए, कौन सी चीजें करने से भगवान विष्णु के आप परम भक्त हो जाते हैं।
सबसे बड़ी बात तो आपको इस दिन क्रोध से बचना चाहिए, आपको क्रोध नहीं करना चाहिए। ज्योतिषाचार्य ने बताया है कि एकादशी के दिन भक्त भगवान विष्णु की आराधना करते हैं। ऐसे में माना जाता है कि इस दिन सिर्फ भगवान का गुणगान करना चाहिए। साथ ही एकादशी के दिन भूल कर भी किसी पर क्रोध नहीं करना चाहिए और वाद विवाद से भी दूरी बनाकर रखनी चाहिए। एकादशी के दिन ज्योतिषाचार्य ने बताया है कि एकादशी के दिन दान करना उत्तम माना जाता है। एकादशी के दिन संभव हो तो गंगा स्नान करना चाहिए। विवाह संबंधी बाधाओं को दूर करने के लिए एकादशी के दिन केसर, केला या हल्दी का दान करना चाहिए। एकादशी का उपवास रखने से धन, मान सम्मान और संतान सुख के साथ मनोवांछित फल की प्राप्ति होने की मान्यता है। कहा जाता है कि एकादशी का व्रत रखने से पूर्वजों को मोक्ष की प्राप्ति होती है और हमारे जो पूर्वज होते हैं किसी कारणवश अगर वो संकट में होते हैं तो भी विष्णु पद को प्राप्त होते हैं, विष्णु की शरण में जाते हैं। तो आपको बता दें चले, आज देवोत्थान एकादशी मनाई जाती है। इस दिन आपको व्रत रखने से, रात जागरण करने से, दान करने से आपके हजारों पाप नष्ट हो जाते हैं और आप भगवान विष्णु की शरण में जाते हैं।